नमस्कार दोस्तों स्वागात आपका हमारे चैनल एनी ग्रूप में दोस्तों आज की वीडियो का टॉपिक जैसे आपने थमनेल में पढ़ी लिया होगा कि दूद को पीने का सही टाइम क्या है दोस्तों हमें से बहुत लोग इस बात के लिए confusion में रहते हैं कि दूद को कब पिया जाए कब नहीं पिया जाए और ये देखने में एक सामाने सा प्रशन लगता है तो चलो आज हम जानते हैं विस्तार से इसके बारे में तो पर उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजे और बेल आइकन को भी दबा लिजे ताकि मेरी हेल्थ और ब्यूटी से रिलेटिर वीडियो आपको टाइम पे मिलती रहें चलिए दोस्तों शुरू करते हैं बचपन से ही हम सबी सुनते आएं हैं कि दूद पिना स्वास्ति के लिए बहुती फायदे मन हैं दूद अपने आप में एक संपूर आहर माना जाता है और ये एक आहर का बहुती महत्पूर्ण हिस्सा है दूद में कई तरह के प्रोटीन अ, विटामिन B1, B2, B12 और विटामिन D पाया जाता है इसके अलावा इसमें कैल्शियम भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो कि हमारी हड़ियों के मजबूत रखने के लिए बहुत ही जादा जरूरी है इसके अलावा इसमें अन्य महत्पूर्ण तातु जैसे पोटे पाया जाते हैं चलिए दोस्तो अब बात करते हैं हमें दूद को कब पीना चाहिए और कब नहीं पीना चाहिए दोस्तो हमें से बहुत सारे लोग सोचते हैं कि सुबह दूद पीने से हमें पूरे दिन शरीर में एनरजी मिलेगी पर दोस्तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है दू इसलिए आप सुबह दूद पीना अवोईड ही करें। दोपैर को दूद पीना बुजर्गों के लिए फायदेमन हो सकता है क्योंकि इनसे उन्हें ताकत मिलती है। शाम को दूद पीना आँखों के लिए बहुती फायदेमन माना जाता है। तो अगर आपको आँखों से जुड़े ही कोई समस्य है तो आप शाम को दूद पीए। रात को दूद पीना सबसे अच्छा माना जाता है क्योंकि इससे शरीर की थकान मिड़ती है और नीद अच्छी आती है। ट्रिप्टोफिन नामक अमीनो एसिड की मौजूदगी से नीद के हार्मोन स्तर को बढ़ाने में मदद मिलती है। इसके कारण रात को दूद पीने से नीद अच्छी आती है। दूद कैलिशियम का अच्छा स्तरोत है जो हड़ियों को मजबूत बनाने में मदद करता है। इसके अलावा जो छो अपना वज़न बढ़ाना चाहते हैं उनकी लिए भी रात को दूद पीना बहुती ज़्यादा पाइदेमन। तो चलिए दोस्तों इसके लावा हम जान लेते हैं इससे जुड़े कुछ अलग तक्ठों के बारे में हमें कि किन किन बातों का धान रखना जरूरी है कमजोर पाचन जिन लोगों को हर वक्ट पेट की खराबी और पेट में कीड़े जैसे समस्यां गिप से परिशानी होती हैं उन लोगों को दूद के सेवन से बचना चाहिए दूद को कभी भी भोजन के साथ नहीं पीना चाहिए क्योंकि ये जल्दी हजम नहीं हो पाता और इसे हमेशा से अलग से गरम करके ही पीना चाहिए जिन लोगों को lactose intolerance जैसे समस्या है उन लोगों को भी दूद का सेवन नहीं करना चाहिए और ठंडे पदार्थों के साथ भी दूद को कभी नहीं पीना चाहिए तो I hope दोस्तों मेरी ये जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी अगर मेरी ये जानकारी पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को भी दबाएं और हाँ अगर मेरे चैनल को लाइक और शेर करना बिलकुल भी मत भूलिए और दोस्तों अगर आप हमसे इस वीडियो से जुड़ी कुछ जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताईए तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी हेल्थ या ब्यूटी टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमशकार धन्यवार